हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए ए बीपी लाइव एड भारतिय जन्ता पार्टी के राष्टिय अद्यक्ष स्रिमान जेपी नडला जी पार्टी के सभी राष्टिय प्रदाजी कारीगान, राज्जों के प्रदाजी कारीगान और देश के कौने-कौने में उपस्तित सभी मेरे कारकरता साथियों एक ऐसे समय में जब दुनिया में सब अपने आपको बचाने में लगे हो आप सब ने अपनी चिंता छोड़कर खुद को गरीबों जरुरत मंदों की सेवा में समर्पित कर दिया है यह सेवा का बहुत बड़ा उदारन है कई शहरों में हमारे कुछ कारकरताओं का इस सेवा मिशन में काम करते-करते खत्रा है यह पता था फिर भी करतव्य के पालन के लिए इस महामारी के बीच भी कार्य करते रहें ऐसे अपने कई साथियों ने अपना सरीर छोड़ दिया उनका दुखत निद्धन हो गया मैं उन सभी साथियों को अपनी विनम्र स्रधाजली देता हूं उनके परिवारों के प्रती मैं संवेदना व्यक्त करता हूं और मैं वहां की पार्टी के काई से भी आगर करूंगा कि इन सभी परिवारों को हम पूरी तरह समाले परिवारों की आवश्यक्ताओं की ओर देखें साथियों जनसंग और बीजेपी के जन्मका मूल तह उद्देश यही था कि हमारा देश सुखी और समुरुद्ध कैसे बने और इसी मूल प्रेणा के साथ भारतियता की प्रेणा के साथ सेवा भावना के साथ हम लोग राजनीती में आये हम लोगोंने राजनीती में सत्ता को सेवा का माध्यम माना हमने कभी भी सत्ता को अपने लाब का माध्यम नहीं बनाया निश्वार्त सेवा ही हमारा संकल्प रहा है हमारे संस्कार रहे हैं हमारे यहां कहां जाता है यथा यथा सत्रुणे तुष्णेय यथा यथाय तुष्यत तथा संतोस ये तुम हर्थात जिसकी हम सेवा करते हैं उसका सुख ही हमारा संतोस है इसी भावना से गरीवों के प्रति इसी समभाव और ममभाव से हमारे कारकरताओं ने इतने कठील समय में सेवा ही संगठन का इतना बड़ा अभ्यान चलाया है आज जो मैंने प्रेजेंटेशन देखा तो मुझे सच में बहुत अच्रज होगा मुझे मालूम था कि कोरोना काल में आप निरंतर काम कर रहे हैं लेकिन लॉकडाउन की मुश्किल परिस्थितियों में जब सब कुछ बन था और ये बिमारी कभी भी हमेरे गले पड़ सकती है ऐसा भाय का माहूल था लेकिन आपने समर्पित भाव से लाखो करोडों लोगों का जीवन आसान करने के लिए जो भी कर सकते हैं किया है आप उनका सहारा बने हैं उनके साथी बने हैं ये बहुती बड़ा काम है किसी ने मास बना कर लोगों में बाटे किसी ने घर घर गरीबों को राशन पहुंचाया तो किसे ने प्रवासी कामगारों का जिम्मा उठा लिया कितने ही कारकरता ऐसे हैं जिनों ने तो दो चार दस गरीबों को एक तरह से अपने परिवार का ही सद्र से बना लिया जिसकी जितनी क्षमता थी उसने उससे जादा करने की कोशिश की अब देखिये राश्टिय अद्रिक जीने का उधार अपने घर से रोज 500 परिवारों के लिए खाना बनाना और पहुंचाना और वो भी तीन महेने तक उपर से नीचे था कि यही हमारे समस्कार रहे हैं और इतना सब करने के बाद भी छोटे मुटे तो लाखों का रेकर तो नहीं काम किया कहां सब की तस्विर टीवी पर आई है कहां सब का नाम अखबार में छपा है कहां अपने गाउं के बाहर कौन जानता है फिर भी सेवा पर्मो धर्मह निर्फार्द भाव से काम करते रहना साथियों दुनिया की नजरों में आप कोरोना काल में काम करें थे ये सच्चा ही होने के बावद भी मैं मेरे नजरी से कहूं अगर खुद को कसोटी पर कस रहे थे ऐसा मैं कह सकता हूं आप अपने आदर्शों और वहवारों के बीच अपने आपको तपा रहे थे साथियों एक आदा आफ़त आई तो आपने उस आफ़त को भी अउसर में बदल दिया ये कोरोना हमेशा इस बात के लिए तो याद रहेगा कि भारतिये जंता पार्टी ने अपने आपको एक डिजिटल एडिशन के रुप में डेवलप कर दिया है हर कारकरता डिजिटल एक्टिविटी करने के लिए महीर होता जा रहा है अफ़सर ये कि आप जादा से जादा लोगों की सेवा कर सकें जादा से जादा लोगों की तकलिफ कम कर सकें उन्हें इस मुझिवत से उबार सकें जिस पार्टी के इतने सेंक्डों सांसद हो हजारों एमेले हो फिर भी वो पार्टी उसका प्रतेक कारकरता सेवा को प्राफ्रिक्ता दे सेवा को ही अपना गंतव्या और मंतव्य माने जिवन मंत्र माने भार्टी जनता पार्टी के रूप में एक कारकरता के नाते मुझे बहुत गर्व होता है बहुत आनंद होता है कि हम सब ऐसी संगठना के साथी हैं सदत्से हैं साथियों ये बिनम्रता ये प्रेणा हमें जनसंग के जमाने से लेकर अब तक जो चार चार पांच पांच पीडियों ने तब किया है उस परंपरा से हमारे अंदर ये सांस्कार संकरमीत हुए है उनकी तपस्या से हमें ये सब मिला है और जब हमारे पुरोगामियों की तपस्या से हमें ये मिला है तो हमारा ये काम हमारे समस्कार हमारा ये वहवार हमारा ये शबर्पित जीवन आगे की पीडियों के लिए भी प्रेणा का कारण बनेगा प्रेणा देता रहेगा साथियों, भारतिये जनता पार्टी अगर इतना कुछ कर पाती है, तो इसके पीछे हमारी एक और बहुत बड़ी विशेस्ता है। संगठन में जो संबेदन सिलता है, यह उसकी बहुत बड़ी ताकत है। राजनीतिक जो कमेंटेटर होते हैं, एकश्पर्स होते हैं, वह हमेशा ऐसी बात करते हैं कि संगठन की शक्ती लगती हैं, तो चुनाव जीते जाते हैं, चुनाव लड़े जाते हैं बगरे बगरे। वो चुनाव के दाइरे में ही संगठन को देखते हैं, अन्य राजनितिक दलों के लिए शायद ये सच होगा, लेकिन भारतिय जनता पाटी के लिए ये अकलन अधूरा है, साथियों, हमारे लिए हमारा संगठन चुनाव जीतने की सिरफ मशीन नहीं है, हमारे लिए हमारा संगठन का मतलब है सेवा, व्यक्ति के जीवन में, समाज के जीवन में, राश के जीवन में, बदलाव लाने के लिए हर नेश यग्यमे आहूति देते रहना, हमारे लिए हमारे संगठन का मतलब है सबका संग, सबका साथ, सबको लेकर के चलना है, हमारे लिए हमारे संगर्षन का बटलब है सबका सूख, सबकी समरुद्धी, हमारा संगर्षन समाज हित के लिए काम करने वाला है, संगर्ष करने वाला है, समाज और देश के लिए खब जाने वाला है, हमारे लिए हमेशा, राष्ट्र प्रथम, नेशन फर्स्ट रहा है और सात्यों ऐसा नहीं है ये बात हमने कहीं बाशणों के माध्यम से आपार्टी के प्रस्ताओं में लिख करके पास कराई और उसके कांड हुआ है जी नहीं राष्ट रहीत के इस भाव को राष्ट प्रथम के इस भाव को सापित करने में हमारी कई पीडिया खब गई है दिंदाल पादय जी शामा प्रशाज मुखर जी अनेक महपुरुष सभी वरिष्ट नेता अंगिनत उनके संस्कारों ने जी करके दिखाये हुए संस्कार की स्रंखलाने हमें प्रेदीत किया हैं और इसी प्रेणा से भारतिए जनता पार्ट ने बंचित हो, सोशी थो, दली थो, पिडी थो सभी को समाज के अन्य वर्गों की बराबरी में लाने का, उन्हें ससक्त करने का निर्ट प्रयास किया है। आज इसी का प्रणाम है कि भारतिय जनता पार्टी में और हम गर्व से कह सकते हैं। हम कोई भेदभाव से नहीं देखते हैं लेकिंद दुनिया को समझाने के लिए कहना पड़ता है। हम एक गर्व है कि आज देश में जो साउसद है उसमें से बावन दलित साउसद भारतिय जनता पार्टी के हैं। 43 साउसद, 43 साउसद मेरे आदिवासी भाई हैं, बहने हैं। पिछणा वर्की अगर बात करें तो भाज पाके 113 साउसद से भी जादा पिछडे वर्क से आते हैं। साथियों, विधान सभाव में करीब करीब डेड़ सो से जादा आदिवासी MLA हैं बिजेपी के। यानि कि भारतिय जनता पार्टी हर वर्क से जुड़ी है। और समाच का हर वर्क हम से जुड़ा है। आपके परिशन से भाजबा का हर समाच से विश्वास का एक तूट रिष्था बना है। साथियों, वैसे राजनीती का मुल्च्वभाव, हम लोग तो रोज बर जिन्दकी को जीते हैं मालूम है। राजनीती का मुल्च्वभाव स्परदा होती है। लोग तंत्र का एक गूर भी है। लोग तंत्र पर इसको अच्छा माना गया है। लेकिन एक समान लक्ष के साथ, समान भाव से सेवा का काम संगठन की शक्ति बन जाता है। जब हम इस तरह का काम करते हैं, तो एक टीम स्पिरिट पैदा होती है। इस तरह के कारियों से व्यक्ति विकास और व्यक्तित्व का विकास भी नई संभावन अपादा हो जाती है। आपने खुद भी अनुभव किया होगा। इस तरह सेवा अभ्यानों से लोगों की मदद तो होती हैं, पार्टी कारकरताओं के तोर पर भी आप सबको भी समाज को जानने का, समाज को समझने का, नए तरीके से सोचने का, स्वहिम का विकास करने का अउसर मिला होगा। ऐसे अभ्यान हमारे कारकरताओं के लिए एक तरह से प्रस्रिक्षन का काम करते हैं, हम एक कमरे में बैट करके, भाशन सुनके, चर्चा करके, समवाद करके, फ्रस्रा उत्तर करके प्रस्रिक्षन करते हैं, ये एक प्रकार से प्रैक्टिकल एक्स्पिरेंस से हमारा प्रस्र झाल झाल